दिल्ली में उत्तर प्रदेश के कैबिनेट मंत्री ShrikantSharma ने हमारे संवाददाता से खास बातचीत की। इस दौरान कांग्रेस पर निशाना साधते हुए दिखाई दिए। वहीं पीएफआई को लेकर उन्होंने कहा कि सीएए और एनआरसी की आड़ में किसी को भी हिंसा करने की इजाजत नहीं है और जो भी हिंसा करने की कोशिश करेगा उससे सख्ती से निपटा जाएगा।
यूपी सरकार के ऊर्जा मंत्री ShrikantSharma हमारे साथ हैं। श्रीकांत जी, आप सरकार के प्रवक्ता भी हैं। पीएफआई को लेके जिस तरह से कार्रवाई हुई है, आपने रिकमेंड किया है, कई जो लोग ऐसे हैं जिन्हें नोटिस दिया गया या तो दुनिया में नहीं है या वो कुछ करने की स्थिति में नहीं है।
देखिए, शांत उत्तर प्रदेश को जलाने की कोशिश की गई और ऐसे लोग प्रदेश को जलाने की कोशिश कर रहे हैं जिनका कहीं ना कहीं राष्ट्र विरोधी जो संगठन है उनके साथ उनका ताल्लुक रहा है। हमारी प्राथमिकता 22 करोड़ जनता को सुरक्षा मुहैया करानी है। हमारी प्राथमिकता वो जो पुलिस कार्मिक हैं जो 22 करोड़ जनता को एक सुरक्षा कवच देते हैं, अगर उनको कोई जिंदा जलाने की कोशिश करेगा, बस में आग लगा रहे हैं जिसमें बच्चे सफ़र कर रहे हैं, महिलाएँ बैठी हैं, आ, पुलिस की लिंचिंग हो रही है, तो वो कोई भी क्यों ना हो, ऐसे लोगों के खिलाफ हम सख्त कार्रवाई कर रहे हैं। और हर ज़िले के अंदर एसआईटी का गठन किया है। एसपी क्राइम उस एसआईटी को हेड कर रहा है। किसी को कहीं कोई आपत्ति है और अगर कोई अपना पक्ष रखना चाहता है, जिनको नोटिस गए हैं, जिनका आ, पोस्टर में जिनका फ़ोटो है, अगर वो अपने फ़ोटो को नहीं मानना चाहते हैं तो जो भी उनका पक्ष है वो एसआईटी के सम्मुख रख सकते हैं। लेकिन इस आड़ में अगर कोई चाह रहा है कांग्रेस और सपा बसपा के हम दंगाइयों को छोड़ देंगे, दंगाइयों को हम नहीं छोड़ेंगे, दंगाइयों को बख्शा नहीं जाएगा, क्योंकि उन्होंने शांत प्रदेश को जलाने की कोशिश की है।
श्रीकांत जी, सी ए ए NPR को लेके पूरी पार्टी, सरकारें सब bjp की लगातार जागरूक कर रही, कई जिलों में अलर्ट जारी किया गया। क्या लगता है कि अब जो शांति मिली है ये विपक्ष की मुहिम कम पड़ी है या सरकार द्वारा उठाए गए कदम, चाहे वो वसूली की बात हो या जिस एसआईटी और इन इस तरह की चीज़ों की आप बात करें?
देखिए, हम सब उन नागरिकों को अभिनंदन करना चाहते हैं, हिंदू और मुसलमान सब जो लोग लगे इस मुहिम में, जिन्होंने शांति की अपील की, जिन्होंने शांति बनाने में सरकार का सहयोग किया, उन तमाम बुद्धिजीवियों का हम लोग अभिनंदन करते हैं। और हमारी पुलिस ने पंद्रह सौ अड़सठ जो थाने हैं अपने, उनमें जो पीस कमेटी की मीटिंग है वो सब मीटिंग हुई है, सफल रही हैं। और उसका परिणाम रहा कि पिछला फ्राइडे बहुत शांत रहा, लेकिन शांत प्रदेश को एक बार फिर कहीं ना कहीं सुलगाने की कोशिश सपा बसपा कांग्रेस कर रही है, ये बहुत दुखद है। और नागरिकता संशोधन एक्ट नागरिकता दे रहा है, किसी की नागरिकता ले नहीं रहा है।
करने के लिए शुक्रिया। तो ये थे ShrikantSharma जो साफ तौर पर कह रहे थे कि राजनीति करिए लेकिन देश का ध्यान रखना चाहिए। कैमरामैन केसर के साथ Amit Dubey, R9 TV, Delhi.